Sant ravidas का जन्मदिन हर साल माघ महीने की पूर्णिमा को पूरे भारतवर्ष में बड़े उत्साह के साथ एक त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष 27 फरवरी 2021 शनिवार के दिन Ravidas Jayanti मनाई जाएगी। इस दिन नगर में प्रभात फेरी निकाली जाती है, कीर्तन, जुलूस आदि कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है और घर व मंदिरों में उनकी पूजा की जाती है। उनके जन्म स्थान सीर गोवर्धनपुर में भव्य उत्सव का आयोजन किया जाता है, जिसमें देश और दुनिया भर से लोग और भक्त भाग लेने आते हैं। कौन हैं ये sant ravidas, जिनका उल्लेख गुरु नानक देव, मीराबाई और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भी किया है? आइए जानते हैं इनका जीवन परिचय। कुल शिरोमणि महान सदगुरु रविदास भक्ति रस के कवि व समाज सुधारक थे। अपने मार्मिक भजनों से उन्होंने समाज में मानव कल्याण, एकता व भाईचारे का संदेश दिया।
चौदहवीं शताब्दी में काशी, वाराणसी के।
चर्मकार कुल में कर्मा देवी और पिता संतोख दास जी के घर जन्मे sant ravidas ji का व्यवसाय जूता बनाने का था, जिसे वह पूरी लगन तथा परिश्रम से करते और समय से काम पूरा करने पर विशेष ध्यान देते। उन्होंने अध्यात्म और भक्ति के मार्ग पर चलते हुए भी परिश्रम पर बहुत बल दिया। वह कहते थे, श्रम कऊ ईश्वर जान के, जऊ पूजे दिन रैन, रविदास तिनहि संसार मह, सदा मिले ही सुख चैन। अर्थात श्रम को ही ईश्वर जानकर जो लोग दिन रात परिश्रम या श्रम की पूजा करते हैं, उन्हें संसार के सभी सुख चैन प्राप्त होते हैं। अपने मधुर तथा भक्तिपूर्ण भजनों व कविताओं के माध्यम से न केवल जन समुदाय बल्कि राजा महाराजा, ज्ञानी विद्वानों को भी
अस्पृश्यता, छुआछूत, वर्ण व्यवस्था जैसी।
सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ जागरूक किया। ईश्वर ने इंसान बनाया है, ना कि इंसान ने ईश्वर बनाया है। इस संदेश से उन्होंने ऊंच नीच, धर्म जाति के नाम पर भेदभाव को सारहीन तथा निरर्थक बताया और सबको मिलजुल कर प्रेम पूर्वक रहने का उपदेश दिया।
मन चंगा तो कढ़ौती में गंगा।
धार्मिक विचार व पवित्र मन के व्यक्ति को किसी तीर्थ यात्रा की ज़रूरत नहीं। अगर मन साफ, सच्चा, सही है तो इस कढ़ौते के जल में ही गंगा स्नान का पुण्य प्राप्त हो सकता है। ऐसा चाहूँ राज मैं जहाँ मिले सबन को अन्न, छोट बड़ो सम, सम बसे रविदास रहे प्रसन्न। जहाँ सबको भोजन मिले, कोई भूखा ना हो, जहाँ सभी को समान अधिकार हो, ऐसी व्यवस्था व स्थान ही रविदास जी को प्रसन्न करते हैं। बेगमपुरा गुरु रविदास जी की कल्पना का ऐसा शहर था जहाँ किसी भी तरह के दुख या भय के लिए कोई स्थान नहीं है, जहाँ सबका भला होता है, जहाँ सभी मनुष्य एक समान हैं और परिश्रम लोगों की समृद्धि का कारण है। संत गुरु रविदास जी की शिक्षाओं से प्रभावित मीराबाई ने उन्हें अपना आध्यात्मिक गुरु माना था। सिखों के धार्मिक ग्रंथ श्री गुरु ग्रंथ साहिब में संत रविदास के लगभग 40 पद संकलित हैं। उनका मानना था कि व्यक्ति जन्म अथवा कर्म से श्रेष्ठ नहीं होता, अपितु अपने सद्व्यवहार, विचारों और समाज में अपने योगदान से ही महान कहलाता है और इस कथन को उन्होंने अपने जीवन से स्वयं ही सिद्ध कर दिया। अपने 126 वर्ष के जीवन काल में उन्होंने जन समुदाय, संतों व समाज की कई पीढ़ियों का मार्गदर्शन किया और सन 1520 में देह त्याग दिया। ऐसे महान संत को हमारा शत शत नमन। धन्यवाद।